टाइम से इंतजार था कि jio phone next कब लॉन्च होगा। अब jio phone next लॉन्च हो चुका है, तो क्या ये वर्थ it है? इनके फीचर्स क्या क्या हैं, स्पेसिफिकेशन क्या है, प्राइस क्या है, ईएमआई कैसा है, क्या ये आपको लेना चाहिए? सारे क्वेश्चन को चलिए आज के इस वीडियो में देखते हैं, ताकि आपको सारे डिटेल्स आपके मिल जाएं, सारे आपके क्वेश्चंस क्लियर हो जाएं। तो चलिए अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friends, my name is Swapna Srivastava और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल technology trip. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्राइसिंग की, कि जो jio phone next है वो कैसे किस प्राइस में आपका लॉन्च हुआ है। तो देखिए अप फ्रंट, अप फ्रंट मतलब जैसे आप नॉर्मल अपना फ़ोन देते हैं कि कंप्लीट पे करते हैं और वो प्राइस आपका अप फ्रंट प्राइस हो जाता है। तो अगर आपको वैसा लेना है तो jio phone आपका लॉन्च हुआ है सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, पर यहाँ पर आपको ई एम आई का भी ऑप्शन दिया गया है, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले बात कर लेते हैं हम फ़ोन के बारे में कि फ़ोन कैसे, कौन से स्पेसिफिकेशन के साथ आता है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम प्रोसेसर। तो प्रोसेसर इसमें आपको दिया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 215, दो जी बी रैम के साथ आता है, थर्टी टू जी बी रोम है इसमें आपको, thirty five hundred M H की बैटरी है, जो कि मेरे हिसाब से कम है, बट ठीक है, चल जाएगा आपका, पूरा दिन ना चले लेकिन आपका शाम तक तो ये निकाल ही देगा। डिस्प्ले की बात करें तो 5.44 इंच का आपका एच डी डिस्प्ले दिया हुआ है, मतलब seven twenty into fourteen forty resolution के साथ दिया हुआ है। सिक्सटी हर्ट्ज़ का इसमें आपको रिफ्रेश रेट देता है। गोरिल्ला ग्लास थ्री का सपोर्ट दिया है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में जनरली आपको गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट नहीं मिलता, यहाँ पर आपको थ्री का सपोर्ट दिया हुआ है। अगर ओएस की बात करें ना, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, तो इसमें न्यूली लॉन्च pragati os दिया हुआ है, जो कि गूगल ने बनाया है, और ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा कोई लैग तो नहीं है, तो ठीक ठाक आप उसको ओएस बोल सकते हैं। कैमरा की बात करें तो आपको थर्टीन मेगापिक्सल का आपको रियर कैमरा मिलता है और एट मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिलता है। मोड की बात करें तो उसमें आपको H D R mode, night mode, portrait mode, मतलब मोड्स आपको दिए हुए हैं, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अब प्रैक्टिकल ग्राउंड में आपको कैसे पिक्चर्स मिलेंगे वो तो बाद में पता चलेगा, बट स्पेसिफिकेशन वाइज ठीक है, जिस प्राइस में आ रहा है ठीक है, आप उसको कंसिडर कर सकते हैं। अब बात करते हैं एक मेन फीचर जो ये बता रहे हैं कि आप इसको आप ई एम आई में भी ले सकते हैं। तो ये ई एम आई का चक्कर क्या है और ये आपके लिए वर्थ it है कि नहीं, हम इस बारे में बात करते हैं। तो देखिए, जैसे मैंने प्राइसिंग आपको बताया कि अगर आप इसको अपफ्रंट लेते हैं तो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड में ये आपको मिल जाएगा, बट अगर आपको उतना पैसे खर्च नहीं करना है तो jio आपको ऑफर देता है कि आप one thousand nine hundred ninety nine यानी टू थाउजेंड रुपीज़ आप दे दीजिए और पाँच सौ एक रुपये का प्रोसेसिंग चार्ज लगता है, मतलब आपको टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपको इनिशियली देना पड़ेगा। उसके अलावा उसके बाद आप उसको ई एम आई पर भी ले सकते हैं, मतलब आपको ट्वेंटी फोर मंथ का भी ई एम आई है और एटीन मंथ का भी ई एम आई है, और अलग-अलग आपको प्लान दिए हुए हैं उस ई एम आई के लिए। तो देखते हैं सबसे पहले प्लान आपको कौन-कौन से दिए हुए हैं। देखिए, जो पहला प्लान है वो मेरे हिसाब से तो कोई सेंस का है नहीं, इसका इन्होंने नाम दिया है ऑलवेज ऑन प्लान। ये आपको अगर ट्वेंटी फोर मंथ का आपको ई एम आई चाहिए तो हर महीने आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ का रिचार्ज करना पड़ेगा, और अगर आपको एटीन मंथ का लेना है तो थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपको रिचार्ज करना पड़ेगा। इसमें आपको मिलेगा क्या? इसमें ओवरऑल आपको पाँच जी बी पर मंथ और हंड्रेड मिनट का कॉलिंग पर मंथ, जो आज की डेट में मेरे ख्याल से सफिशिएंट है ही नहीं। जब से jio ने ही सबकी आदत बिगाड़ दी है। अब jio आपको नेटवर्क भी आपको ज़्यादा लगता है, मतलब डाटा भी आपको ज़्यादा लगता है और कॉलिंग तो लगता ही लगता है, तो ये किसी एंगल से सफिशिएंट नहीं है। लेकिन हाँ, इनका जो नेक्स्ट प्लान है लार्ज प्लान, इसको आप कंसिडर कर सकते हो और मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट प्लान इनका यही है। पर यह प्लान भी क्यों नहीं लेना चाहिए मैं आपको एंड में बताता हूँ। तो बात करते हैं लार्ज प्लान का। तो इसमें आपको 24 मंथ आपको देना पड़ेगा फोर फिफ्टी रुपीज़, और अगर आप 18 मंथ का ई एम आई लेते हैं तो आपको five hundred rupees per month देना पड़ेगा, जिसमें आपको one point five G B per day का आपको डाटा मिलेगा और आपको अनलिमिटेड वॉइस कॉल यहाँ पे मिलेगा, जो कि अच्छा प्लान है। उसके अलावा अगर आपको प्लान देखना है तो एक्सेल प्लान है, जो कि 24 मंथ के लिए अगर आप लेंगे तो पाँच सौ रुपये महीना देना पड़ेगा, 18 मंथ के लिए आपको five hundred fifty rupees per month देना पड़ेगा। इसमें आपको टू जी बी पर डे का डाटा मिलेगा और अनलिमिटेड कॉलिंग यानी वॉइस कॉल तो आपको है ही। लास्ट प्लान का डबल एक्सेल प्लान, अब ये कपड़ा बेचने के प्लान पता नहीं, पर डबल एक्सेल प्लान है, 24 मंथ का प्लान आया है इनका फाइव फिफ्टी रुपीज़ का, और अगर 18 मंथ के लिए आप लेंगे तो six hundred rupees per month. इसमें आपको मिलेगा टू पॉइंट फाइव जी बी का पर डे का आपका डाटा और अनलिमिटेड वॉइस कॉल तो है ही। तो देखिए सबसे बेस्ट प्लान जो यहाँ पे है वो आपका आ रहा है आपका लार्ज प्लान, जो कि आपको अगर आप उसको 18 महीने के लेते हैं तो पाँच सौ रुपये पर मंथ आपके लिए ये आ रहा है। तो क्या ये वर्थ इट है? चलिए थोड़ा सा इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इसी प्लान को हम बात करते हैं। मान लीजिए आपने jio phone को आपने लिया 18 मंथ के ईएमआई पर, इसी प्लान में तो आपको हर महीना रिचार्ज करना पड़ेगा five hundred rupees. Five hundred rupees आपको एटीन मंथ तक रिचार्ज करना पड़ेगा, जो कि होता है नाइन थाउजेंड रुपीज़। तो नाइन थाउजेंड रुपीज़ का आपको रिचार्ज करना पड़ेगा। उसके अलावा आपने टू थाउजेंड रुपीज़ दिया है jio phone के लिए इनिशियली, और पाँच सौ एक रुपये का आपने वहाँ पर प्रोसेसिंग फीस दिया है। मतलब टोटल अगर आप बात करेंगे तो वो फ़ोन आपको पड़ा ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये के। अब बात करते हैं कि इसी फ़ोन का मान लीजिए आपने अपफ्रंट ले लिया, मतलब सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ दे दिया, और अब अठारह महीने का रिचार्ज आप खुद से कराएंगे, jio का ही रिचार्ज करते हैं, सेम प्लान जिसमें आपको डेढ़ जी बी पर डे मिले और अनलिमिटेड कॉलिंग मिले। तो उसके लिए उनका एक एनुअल प्लान आता है, शायद ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन ऐसा कुछ फिगर है, उसमें आपको थ्री थर्टी सिक्स डे का आपको वैलिडिटी मिल जाता है। उसके अलावा फिर एटी फोर डेज़ का अब हम दो बार रिचार्ज करा लेंगे, जो कि फाइव फिफ्टी रुपीज़ का होता है। फिर शायद कुछ दिन बच्चे आ रहे हैं तो हम वन मंथ का रिचार्ज करा लेते हैं वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। तो ओवरऑल जब आप इसको ऐड करेंगे तो ये थर्टी थ्री फोर्टी रुपीज़ या थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको ये पड़ेगा। उसके अलावा हमने क्या दिया हुआ है sixty five hundred rupees. In total आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो ninety nine hundred rupees thirty ऐसा कुछ आपको आएगा, मतलब nine thousand nine hundred thirty rupees के आसपास आएगा। डिफरेंस कितना आया वहाँ पे आपको साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये, यहाँ पर आपको रफली दस हज़ार मान लेते हैं, पंद्रह सौ रुपये का डिफरेंस यहाँ पर आ गया। अब ऐसा देखा जाए तो पंद्रह सौ का डिफरेंस तो कुछ भी नहीं है, पर जब मोबाइल की कीमत ही आपका सिक्सटी फाइव हंड्रेड है, उसका प्राइस सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, तो पंद्रह परसेंट मतलब पंद्रह सौ रुपये आपका यानी twenty four to twenty five percent आपका हो गया। तो उस फ़ोन के लिए आप twenty five percent rupees interest दे रहे हैं, आप ऐसा मान सकते हैं। तो ये फ़ोन है किसके लिए? तो मान लीजिए आप अभी तक कोई फीचर फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, कीपैड वाले फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और आप फ़ोन लेना चाहते हैं, तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि आप दो हज़ार रुपये देंगे और आपको एक स्मार्टफोन आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा।
उसके अलावा अगर आपको उतना पैसा खर्च नहीं करना है तो भी आपके लिए बहुत अच्छा है। और मेन चीज़ ये है कि आप जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पर jio का नेटवर्क बेस्ट होना चाहिए, क्योंकि इसमें एक कंडीशन है कि इसमें आप डुअल सिम लगा सकते हैं। मतलब एक jio का सिम तो मैंडेटरी है, आप एक कोई और एयरटेल आइडिया कुछ भी लगा सकते हैं, पर नेट जो आपका चलेगा वो सिर्फ jio के सिम से ही चलेगा, मतलब दूसरे सिम से आप नेट नहीं चला सकते। तो ये पेज है, यहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो अगर आपके एरिया में वहाँ पर आपका नेट अच्छा चलता है jio का तो फिर आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो ओवरऑल अब लास्ट में ये बात करते हैं कि फ़ोन लेना चाहिए कि नहीं। तो देखिए, अगर आप कोई 2000 का नॉर्मल फ़ोन लेना सोच रहे हैं तो उससे बेटर आप ये फ़ोन ले लीजिए, एक स्मार्टफोन आपको मिल जाएगा, फीचर्स ठीक ठाक है, काफ़ी अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और फिर मंथली रिचार्ज कराइए, थोड़ा बहुत पैसा बढ़ जाएगा, लेकिन आपको एक अच्छा फ़ोन आपके हाथ में मिल जाएगा, तो आप इसको बिल्कुल ले सकते हैं। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि आप अपफ्रंट सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ देते हैं तो मैं बिल्कुल आपको मना करता हूँ, क्योंकि छः हज़ार से सात हज़ार के बीच में आपको बहुत सारे और फ़ोन्स मिल जाएंगे जो कि इससे बेटर स्पेसिफिकेशन के साथ आएंगे, और वहाँ पर कोई लिमिट नहीं रहेगा कि आपको jio का सिम रखना ही है या नेट उसी का यूज़ होगा। तो बाकी बहुत सारे फीचर्स हैं, बहुत सारे फ़ोन हैं, आप उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो अब आप देखिए, आपकी कंडीशन के हिसाब से आपके लिए jio phone बेस्ट है, तो बिल्कुल आप इसके लिए जा सकते हैं। अभी आपको इस फीचर में आपको यहाँ पर ये बताना है कि आप इंटरेस्टेड हैं। आप jio के साइट में जाएंगे, वहाँ पर दिया हुआ I am interested, वहाँ पर आपको क्लिक करना है कि आप इंटरेस्टेड हैं, फिर वो बताएंगे कि ये फ़ोन कब लॉन्च होगा, किस डेट में आपको ये मिलेगा। तो अगर आपको पसंद है तो आप ये चीज़ जाके बिल्कुल कर सकते हैं। तो बस यही था आज के video regarding jio phone next. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको एक लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Take care.